हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम डिस्कस करेंगे रिकर्सिव फंक्शंस। तो रिकर्सिव फंक्शन क्या होते हैं? Recursive function is a function that calls itself. ऐसे फंक्शन जो अपने आप को ही कॉल करते हैं। तो ये देखिए, जब भी फंक्शन के अंदर फंक्शन कॉल होगा और वो खुद को ही कॉल करेगा, तो इस केस में क्या है कि वो तो अपने आप को ही बार बार कॉल करेगा, तो ये लूप में फंस जाएगा। तो इसलिए क्या होता है कि इसके अंदर एक कंडीशन यूज की जाती है कि एक कंडीशन पे जाके ये फंक्शन खुद को कॉल करना बंद कर देता है। ठीक है, तो देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे देखिए एक फंक्शन है, फंक्शन ए बी सी, ठीक, और इसके अंदर अगर मैंने ए बी सी पास कर दिया, ठीक, तो ये फंक्शन जैसे ही ये फंक्शन मैं यहाँ पे कॉल करूंगा, बाहर मैं कॉल कर लेता हूँ, देखिए कंसोल डॉट लॉग ले लिया मैंने, ए बी सी यहाँ पे कॉल हो गया। ठीक है, कंसोल में मैंने कॉल करा दिया इसको। अब ये फंक्शन कॉल हुआ, इसके अंदर से फिर ये फंक्शन कॉल हो गया, अब फिर ये फंक्शन कॉल हुआ, तो बार बार ये अपने आप को कॉल करता रहेगा। तो इस केस में एक कंडीशन यहाँ पे होनी बहुत जरूरी है, if else की एक कंडीशन, कि जिसके बेस पे हम इसको स्टॉप कर सकें कि ये हमारा कॉलिंग, हमारा काम पूरा हो जाए तो ये कॉल करना बंद कर दे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, मान लीजिए मैंने एल्स में रखा या इफ में रखा, किसी एक कंडीशन में, जैसे if condition जब तक चलती रहेगी तब तक ये ये ट्रू है, तब तक ये if condition में हमारा काम होता रहेगा। ठीक है, एल्स कंडीशन में आया तो ये फंक्शन कॉल होता रहेगा, और ट्रू कंडीशन में आया तो यहाँ पे देखिए ये जो if condition है ट्रू के अंदर इसमें आया तो ये फंक्शन हमारा कॉल होना बंद हो जाएगा। तो एक एग्जाम्पल लेके मैं आपको समझाता हूँ इसको कैसे कर सकते हैं। तो एक हमारा प्रोग्राम, देखिए प्रोग्राम एक हमारा होता है अगर फैक्टोरियल, ठीक है, फैक्टोरियल का प्रोग्राम के फैक्टोरियल ऑफ फाइव, फैक्टोरियल यहाँ पे इस तरह से कर लेता हूँ, फैक्टोरियल ऑफ फाइव क्या होगा, तो फैक्टोरियल ऑफ फाइव क्या होता है, five into four into three into two into one. ठीक है, तो फैक्टोरियल फाइव इस तरह से निकालते हैं, फैक्टोरियल ऑफ टेन, तो डिक्रीमेंट ऑर्डर में हम करें या टेन तक, वन से लेके टेन तक करें, तो इस तरह का मैं फंक्शन आपको बताऊंगा। जैसे ही मेरा देखिए नंबर जीरो पे पहुंचेगा तो मैं ये फंक्शन जो recursive function है वो कॉल करना बंद कर दूंगा। तो चलिए यहाँ फंक्शन लेते हैं आर ई बी रिकर्सिव, मैंने एक फंक्शन बना दिया। ठीक है, अब इस फंक्शन के अंदर कुछ नंबर मैं पास कर रहा हूँ, नंबर पास किया। अब देखिए if number, जैसे ही मेरा ये number equal to equal to equal to zero पहुंचेगा तो उस केस में मैं क्या करूंगा, यहाँ से रिटर्न कर दूंगा वन, इस फंक्शन को कॉल नहीं करूंगा। और एल्स में मेरा क्या कॉल होगा, रिटर्न, तो जो नंबर आ रहा है।
फाइव और उसके मल्टीप्लाई बाय उसका एक नंबर डिक्रीज करके, ठीक है, R E B recursive num minus one, ठीक है। तो अब देखिए ये फंक्शन पहली बार क्या हुआ, जैसे ही यहाँ से मैं पास करता हूँ, पहले कॉल करा लेता हूँ यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग नम नमनी आर ई बी के अंदर फाइव, ठीक है। अब यहाँ से जैसे ही फाइव आएगा तो फाइव तो जीरो है नहीं, यहाँ पे फाइव इंटू ये फंक्शन फिर से कॉल हो गया, यानी कि फाइव के फाइव माइनस वन, अब यहाँ पे फोर पहुंच गया, फाइव माइनस वन फोर, ठीक है। चलिए इसको एग्जीक्यूट करते हैं, एग्जीक्यूट करता हूँ मैं यहाँ से, तो देखिए वन ट्वेंटी आ गया, वन ट्वेंटी आ गया। तो ये फंक्शन अगर मैं यहाँ से इस कंडीशन को, ये जो कंडीशन है, ठीक है, ये जो वैल्यू मेरी यहाँ पे आ रही है, इसको मैं स्टोर करा लेता हूँ यहाँ पे, एक लेट वाई में मैंने इसको स्टोर करा लिया और वाई मैंने यहाँ पे स्टोर करा दिया और इसको कंसोल भी करा देता हूँ अंदर, कंसोल डॉट लॉग वाई। अब आपको पता चलता रहेगा। तो देखिए one five six twenty four one twenty, ठीक। तो पहली बार में क्या आया, यहाँ पे मैंने नंबर लिया तो y जो मेरा इसमें स्टोर हुआ, यहाँ पे मैंने नंबर ले लिया है, यहाँ पे मेरा फाइव गया, फाइव यहाँ पे आया, five into R E B number, okay. तो यहाँ पे क्या है, अभी मुझको रिजल्ट नहीं मिल रहा है। रिजल्ट क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि अभी इसके अंदर जो मैंने वैल्यू दी है, ये जो वैल्यू मैंने दी है, ठीक है, तो इसका अभी मेरे पास कोई रिजल्ट नहीं आया है। तो मल्टीप्लाई हम कैसे करेंगे कि अभी मेरे पास इसमें कुछ मतलब इसकी कुछ रेफरेंस हमारा स्टोर हो गया, ठीक है, कि पूरा जब तक कैलकुलेट होगा तब बाद में जाके मल्टीप्लाई करके रिजल्ट देगा, इसलिए one two six twenty four इस तरह से मुझे मिल रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इसको, ये जो मेरा कॉलिंग है, अब आपको दिख गया कितनी बार ये कॉल हो रहा है, ये तो आपको पता चल गया एल्स में जा रहा है, और लास्ट में जब n equal num equal to zero हो जा रहा है तो ये रिटर्न वन कर दे रहा है। यहाँ पे रखता हूँ तो देखिए हम अब ये मेरा इन्फिनिटी में चला जाएगा लूप में, ठीक। अब चलते हैं ऊपर, एरर एरर आ गई है, एरर देख लेते हैं। देखिए Max call stack size exceed, तो जो कॉल स्टैक का जो साइज होता है वो एक्सीड हो गया, क्योंकि ये किसमें चला गया, हमारा लूप में फंस गया है। अब ये फंक्शन आरईबी के अंदर आरईबी हमारा कॉल हो रहा है, recursive function जो है कॉल हो रहा है, लेकिन कहीं कभी भी जाके ये हमारा कॉल होना बंद नहीं होगा, तो एक लूप में चला गया, ठीक है। तो फंक्शन के अंदर फंक्शन तो कॉल होता है, लेकिन ये किसी कंडीशन पे जाके बंद हो जाता है, तो वो कहलाता है recursive function, ठीक है। तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। Thank you for watching.